हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk की निचोड़ के इस वीडियो में आपका वेलकम दोस्तों। तो ये वीडियो का बीसवां पार्ट है दोस्तों। इससे पहले भी 19 पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, जो कि आप चैनल पे जाके देख सकते हो दोस्तों। इनमें मिलने वाला दोस्तों आपको 5000 महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलने वाला दोस्तों सभी पार्ट में, जो कि राजस्थान के सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर एग्जामों के अंदर काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। गिरल परियोजना संबंधित है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है ताप विद्युत से संबंधित है गिरल परियोजना। क्वेश्चन है, रखत, कांकड़, डांग और रुद्र ये सभी किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है ये सभी वनों से संबंधित है, रखत, कांकड़, डांग और रुद्र। नेक्स्ट है, बीजक की पहाड़ियां कौन सी सभ्यता से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द मौर्यकालीन सभ्यता से संबंधित है बीजक की पहाड़ियां। नेक्स्ट है, राज्य में न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द जालोर जिला है, जिसमें न्यूनतम महिला साक्षरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुर्वेद विश्वविद्यालय स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जोधपुर जिले में स्थित है आयुर्वेद विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में अभ्रक ईंटों का निर्माण किस जिले में होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स भीलवाड़ा जिले में होता है अभ्रक ईंटों का निर्माण। नेक्स्ट है, गोट मांगलोद जो जिप्सम भंडार एवं खदानों के लिए सुप्रसिद्ध है, किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द नागौर में स्थित है गोट मांगलोद क्षेत्र, जहां पर जिप्सम के खदान और भंडार है। नेक्स्ट है, कवई में सुपर थर्मल बिजली घर प्रोजेक्ट प्लांट लगाए जाने का राज्य सरकार द्वारा निर्णय लिया गया है, यह किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स ये बारां जिले में स्थित है कवई विद्युत परियोजना, जहां पर प्लांट लगाने का निर्णय लिया है राज्य सरकार ने। नेक्स्ट है, गरासियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए वालर नृत्य किया जाता है गरासियों के द्वारा। नेक्स्ट है, राजस्थान में किस नदी का अपोहा क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब जो चंबल नदी है उसका जो अपोहा क्षेत्र है वह सबसे बड़ा है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान जनघनत्व है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं राजस्थान राज्य में, ये इसका जनघनत्व है। नेक्स्ट है, चिरायु योजना का लक्ष्य है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से वृद्धाश्रम और वृद्धों के संरक्षण से संबंधित है चिरायु योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स स्थित है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द सांगानेर में स्थित है air cargo complex. Next question है, राजस्थान में मेवाड़ शुगर मिल की स्थापना कब की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1932 ईस्वी में की गई थी मेवाड़ शुगर मिल की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान निर्यात संवर्धन के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण संस्थान है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से राजसीको है, जो कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण संस्थान है राजस्थान निर्यात संवर्धन के लिए। क्वेश्चन है, राजस्थान में जनसंख्या वृद्धि दर अधिक रहने का सबसे प्रमुख कारण कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू निरक्षरता और गरीबी है जनसंख्या वृद्धि का सबसे बड़ा कारण राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्न में से किस भूभाग में सर्वाधिक जनघनत्व है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री जो पूर्वी मैदानी भूभाग है उसमें सबसे ज़्यादा जनघनत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान जननी सुरक्षा शिशु योजना प्रारंभ हुई थी, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू 12 सितंबर 2011 ईस्वी में शुरू हुई थी राजस्थान में जननी शिशु सुरक्षा योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 में 1000 या इससे ज़्यादा लिंगानुपात वाले जिले कितने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर एक भी जिला नहीं है जिसमें लिंगानुपात 1000 से ज़्यादा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में जीरो से छः वर्ष की न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट है, जैसलमेर जिला है जहां पर जीरो से छः वर्ष के आयु के बच्चों का जनसंख्या न्यूनतम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला जिला है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर गंगानगर जिला है जहां पर न्यूनतम दशकीय वृद्धि हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू बाड़मेर जिला है जहां पर सर्वाधिक दशकीय वृद्धि हुई है जनसंख्या में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या अनुपात वाला जिला है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर जैसलमेर जिला है न्यूनतम जनसंख्या अनुपात वाला जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक पुरुष व महिलाएं किस जिले में हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री जयपुर जिले में है सर्वाधिक पुरुष और महिलाएं। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला जयपुर है तो जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा जिला है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट जोधपुर है दूसरा सबसे बड़ा जिला जनसंख्या की दृष्टि से। नेक्स्ट है, राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर जो जैसलमेर है वह न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है। नेक्स्ट है, राजस्थान का सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू जो पाली जो जिला है वह सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला है। नेक्स्ट है, राजस्थान का सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू जयपुर जो जिला है वह सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला है। क्वेश्चन है, कौन सी एक नदी सिर्फ पश्चिमी राजस्थान में बहती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लूनी नदी है जो कि केवल पश्चिमी राजस्थान में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलवर कौन सी झील के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सीलीसेट झील के लिए फेमस है अलवर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सुनहरी क्रांति का संबंध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बागवानी उत्पादन से संबंधित है सुनहरी क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन राजस्थान के किस जिले से गुजरता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए धौलपुर जिले से गुजरता है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा प्रताप सागर विद्युत गृह स्थापित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए रावतभाटा में स्थापित है राणा प्रताप सागर विद्युत गृह। क्वेश्चन है, राज्य में कांच उद्योग केंद्र कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए धौलपुर जिले में स्थित है कांच उद्योग केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालाथल किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उदयपुर जिले में स्थित है बालाथल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सैंधव स्थल पर अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जो कालीबंगा जो स्थल है वहां पर मिले हैं अग्निकुंड के साक्ष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंडन किस दुर्ग का शिल्पी था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी था मंडन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में जहांगीर महल कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पुष्कर में स्थित है जहांगीर महल राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भीकन जी रहे हैं तेरह पंथ के प्रवर्तक राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर राज्य के कारखाने का नाम जहां कलाकार चित्र और लघु चित्र बनाते थे वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसे सूरत काना कहते हैं। जयपुर में जहां पर कारीगर बैठकर चित्र और लघु चित्र बनाते थे। नेक्स्ट है, प्लेग रक्षक देवता के रूप में प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पापूजी प्रसिद्ध है प्लेग रक्षक देवता के रूप में। नेक्स्ट है, बैशाख कृष्ण तृतीया के दिन झींगा गणगौर को किस महाराणा के शासनकाल में शुरू हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Amar Singh Maharana के शासनकाल में शुरू हुई थी झींगा गणगौर। नेक्स्ट है, राजस्थान में क्रीड़ा विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, झुंझुनू में स्थापित किया गया है क्रीड़ा विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है, बेगू किसान आंदोलन में गोविंदपुरा गांव के हुए गोलीकांड में दो किसान शहीद हुए थे, यह गोलीकांड किस वर्ष हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1923 में हुआ था बेगू किसान आंदोलन, जिसमें गोलीकांड हुआ था 1923 में, जिसमें दो किसान शहीद हुए थे। नेक्स्ट है, कमला व इलायची नाम की महिला चित्रकार किस शैली से जुड़ी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नाथद्वारा शैली से जुड़ी हुई है कमला और इलायची नाम की दो महिला चित्रकार। नेक्स्ट है, राजस्थान में होली के दिन में मेवाड़ और बाड़मेर में किस नृत्य की धूम मची रहती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गेर नृत्य की धूम मची रहती है मेवाड़ और बाड़मेर के क्षेत्र में होली के अवसर पर। नेक्स्ट है, दयाबाई व सहजोबाई का संबंध किस संप्रदाय से है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चरणदासी संप्रदाय से संबंधित है दयाबाई और सहजोबाई। नेक्स्ट है, आसपास के निवास इन्हें सीता जी का मांडना कहते हैं, परंतु विषय की जानकारी इन्हें प्राचीन शैल चित्र कहते हैं। इस स्थान पर ऐसे चित्र मिले हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अलनिया स्थान पर ऐसे चित्र मिले हैं जिसे सीता जी का मांडना कहते हैं, लेकिन ये प्राचीन शैल चित्र है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी प्रसिद्ध चित्रकार निहालचंद की कृति है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राधा कृष्ण है, जो कि निहालचंद की कृति है। नेक्स्ट है, हांगकांग की फोकस एनर्जी नामक कंपनी वर्तमान में किस कार्य क्षेत्र में कार्य कर रही है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शाहगढ़ में कार्य कर रही है हांगकांग की फोकस एनर्जी नामक कंपनी। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक प्रतिशत किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, धोक वन पाए जाते हैं राजस्थान में सर्वाधिक प्रतिशत भूभाग पर। नेक्स्ट है, ओंगनिया शरीर के किस भाग में पहना जाने वाला आभूषण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, कान के अंदर पहना जाने वाला आभूषण है ओंगनिया। नेक्स्ट है, महिला शिक्षा के प्रसार के लिए समर्पित पद्मश्री मिस लूटर का कार्य क्षेत्र था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जयपुर से संबंधित थी पद्मश्री मिस, मिस लूटर, जो कि एक महिला शिक्षा के प्रसार को समर्पित महिला थी। नेक्स्ट है, पद्म भूषण और पत्रकारिता के स्तंभ कहे जाने वाले पंडित झावरमल शर्मा का जन्म किस जिले में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, झुंझुनू जिले में हुआ था पंडित झावरमल शर्मा का जन्म, जिन्हें पद्मभूषण पद्मभूषण प्राप्त था और ये पत्रकारिता के स्तंभ कहलाते थे। नेक्स्ट है, जर्सी गाय मूलतः किस महाद्वीप से आई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अमेरिका महाद्वीप से आई है जर्सी गाय मूलतः। नेक्स्ट है, राजस्थान में जम्बेश्वर का मेला किस स्थान पर लगता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नोखा स्थान पर लगता है जम्बेश्वर का मेला। नेक्स्ट है, रामदेवरा का मेला किस स्थान पर लगता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जैसलमेर स्थान पर लगता है रामदेवरा का मेला। नेक्स्ट है, राजस्थान में राज्यपाल पद का गठन कब हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक नवंबर 1956 को हुआ था राजस्थान में राज्यपाल पद का गठन। क्वेश्चन है, राजस्थान में हुनहुंकार तोप कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, धौलपुर में स्थित है हुनहुंकार तोप राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में खुशी अथवा गम के अवसरों पर अपने निकट संबंधियों तथा मित्रों से मेल मिलाप के लिए किया जाने वाला आयोजन निम्नलिखित में से है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसे रियान कहा जाता है। पश्चिमी राजस्थान में जब खुशी और गम के अवसर पर अपने संबंधियों और मित्रों के साथ मेल मिलाप किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तनसुख क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अंग रखी है तनसुख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो या चार लड़ी के गले में पहने जाने वाले हार को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसे हांसला कहा जाता है, जिसमें दो या चार लड़ी की गले में पहने जाते हैं हार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा लोकवाद्य है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी टामक है, जो कि सबसे बड़ा लोक वाद्य है। नेक्स्ट है, मेवाड़ का उद्धारक किसे कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी राणा हमीर को कहा जाता है मेवाड़ का उद्धारक। नेक्स्ट है, मेवाड़ का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुंवर चूड़ा को कहा जाता है मेवाड़ का भीष्म पितामह। नेक्स्ट है, मारवाड़ का प्रताप किसे कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Rao Chandrasen को कहा जाता है मारवाड़ का प्रताप। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कराया गया कुशाल माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बदनौर में स्थित है कुशाल माता का मंदिर, जिसने महाराणा कुंभा ने इसे निर्मित करवाया था। नेक्स्ट है, राजस्थान के निम्नांकित में से कौन सा क्षेत्र रॉक फॉस्फेट खनिज से संबंधित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए आमेट और राजसमंद जो क्षेत्र है वह रॉक फॉस्फेट खनिज से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, अगस्त 2012 में परमाणु ऊर्जा विभाग द्वारा राजस्थान के रोहिल्ला गांव में 5185 टन यूरेनियम के भंडार का पता लगाकर एक महत्वपूर्ण उपलब्धि प्राप्त की। यह किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सीकर जिले में स्थित है यूरेनियम के भंडार, जिसमें 5185 टन यूरेनियम स्थित है रोहिल्ला गांव में। नेक्स्ट है, लाइमस्टोन के देश में उपलब्ध भंडारों में जैसलमेर के सोनू क्षेत्र में उपलब्ध लाइमस्टोन स्टील उद्योग के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है क्योंकि, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि इसमें सिलिका की जो मात्रा है वह सबसे कम है। नेक्स्ट है, भील आदिवासियों के गुरु गोविंद गुरु का संबंधित स्थल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मानगढ़ है गोविंद गुरु का संबंधित स्थल। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से प्रथम राजस्थान रत्न से सम्मानित शख्सियत नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मांड गायिका गौरी देवी प्रथम राजस्थान रत्न से संबंधित व्यक्ति नहीं है। इसके अलावा ऑप्शन नंबर ए राजस्थानी साहित्यकार विजयदान देथा सही है। ऑप्शन नंबर सी है गजल सम्राट जगजीत सिंह, तो ये भी सही है। ऑप्शन नंबर डी है लोक कला मर्मज्ञ कोमल कोठारी, तो ये भी सही है। तो इन तीनों को मिला था प्रथम राजस्थान रत्न और मांड गायिका गौरी देवी को नहीं मिला था। क्वेश्चन है रेगिस्तान का कल्प वृक्ष किसे कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी खेजड़ी को कहते हैं रेगिस्तान का कल्प वृक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान में दानचंद चोपड़ा की हवेली कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सुजानगढ़ में स्थित है दानचंद चोपड़ा की हवेली। नेक्स्ट है, मांडू के प्रसिद्ध किले का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Hussain Shah ने करवाया था मांडू में प्रसिद्ध किले का निर्माण। क्वेश्चन है, राज्यपाल की अनुपस्थिति में उसके दायित्वों का निर्वाह कौन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधिपति करता है राज्यपाल की अनुपस्थिति में उसके कार्यों का निर्वहन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद एक सौ छप्पन राज्यपाल की नियुक्तियों हेतु योग्यताओं से संबंधित है, तो ये बिल्कुल गलत है। इसके अलावा ऑप्शन नंबर ए है अनुच्छेद एक सौ चौवन राज्य की कार्यपालक शक्तियों से संबंधित है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर बी है अनुच्छेद एक सौ पचपन राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर डी है अनुच्छेद एक सौ तिरसठ राज्य मंत्रिपरिषद से संबंधित है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे जो एक सौ छप्पन दे रखा है जो कि राज्यपाल की नियुक्तियों हेतु योग्यताओं से संबंधित है, ये बिल्कुल गलत है दोस्तों। नेक्स्ट है, राज्य मंत्रिपरिषद जवाबदेही होती है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राज्य विधानसभा के प्रति जवाबदेही होती है राज्य मंत्रिपरिषद। नेक्स्ट है, अधोलिखित में से कौन सा कार्य जिलाधीश का नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आयकर का एकत्रीकरण का जो कार्य है वह जिलाधीश का नहीं है। इसके अलावा राजस्व का एक, एकत्रीकरण, कानून व्यवस्था का रखरखाव, भू दस्तावेज का रखरखाव, ये तीनों ही कार्य जिलाधीश के हैं। नेक्स्ट है, बलवंत राय मेहता समिति थी, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सामुदायिक विकास कार्यक्रम से संबंधित बलवंत राय मेहता समिति। नेक्स्ट है, निम्नांकित संवैधानिक अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद पंचायत के बारे में तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस और दो सौ तैंतालीस ओ जोड़े गए थे तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट है, पंचायती राज व्यवस्था है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन व्यवस्था है पंचायती राज व्यवस्था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस खेल में भारत को अक्टूबर 2016 में वर्ल्ड कप मिला था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कबड्डी के खेल में मिला था अक्टूबर 2016 को भारत को वर्ल्ड कप। क्वेश्चन है, सुगन चिड़िया किस लोक माता का स्वरूप माना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आयड़ माता का स्वरूप माना जाता है सुगन चिड़िया को। क्वेश्चन है, बालिंद जी के गुरु कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Dadu Dayal ji थे बालिंद जी के गुरु।
नेक्स्ट है, राजस्थान का मोलेला गांव किस हस्तकला के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, टेरिकोटा हस्तकला के लिए फेमस है मोलेला गांव राजस्थान का। नेक्स्ट है, राजस्थानी संस्कृति में जन्नोटन का क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वर पक्ष की ओर से दिया जाने वाला जो भोज होता है उसे जन्नोटन कहते हैं। नेक्स्ट है, भील जाति में काछाऊ कौन पहनता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, महिलाओं के द्वारा पहनी जाती है काछाऊ। नेक्स्ट है, राजस्थानी संस्कृति में ओलंदी क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नववधु के साथ जाने वाली लड़की या स्त्री को कहते हैं ओलंदी। नेक्स्ट है, चांदूजी का गढ़ा तथा बोडीगामा स्थान किसके लिए विख्यात है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तीर कमान निर्माण के लिए फेमस है चांदूजी का गढ़ा और बोडीगामा। नेक्स्ट है, बलल्या आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हाथों में पहना जाता है बलल्या आभूषण। नेक्स्ट है, जहार पीर के नाम से किस लोक देवता को जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, गोगाजी लोक देवता को जाना जाता है जहार पीर के नाम से। नेक्स्ट है, गत तीन दशकों में राजस्थान में 90% से अधिक गांव किस कृषिगत वर्ष में अप्रत्याशित अकाल व सूखे से पीड़ित हुए? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सन 2002 और 2003 में हुए थे अप्रत्याशित सूखे से पीड़ित 90% से अधिक गांव राजस्थान के। नेक्स्ट है, राजस्थान में अंध व दूसर क्षेत्रों में बढ़ती हुई संख्या के मद्देनजर भारत ने केंद्रीय भूजल प्राधिकरण ने राज्य में किन प्रशासनिक खंडों में भूमिगत जल दोहन पर पूर्णतः रोक लगा दी है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Behror, Bhinmal, Sujangarh, Dhod और श्री माधोपुर, इन सभी स्थानों पर रोक लगा दी है ताकि जो अंधड़ और दूसरा क्षेत्र है उसको बढ़ने से रोका जा सके। नेक्स्ट है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल तीन करोड़ श्रम शक्ति में कितने बेरोजगार व्यक्ति आंके गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तैंतीस लाख लोगों को बेरोजगार की श्रेणी में रखा गया है। नेक्स्ट है, सी रंगराजन विशेषज्ञ दल की रिपोर्ट 2014 के अनुसार वर्ष 2011-2012 में राजस्थान में कुल जनसंख्या के कितने व्यक्ति निर्धन आंके गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एक पॉइंट एक पाँच करोड़ व्यक्ति को निर्धन आंका गया है सी रंगराजन की रिपोर्ट के अनुसार। नेक्स्ट है, अमरावती स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सातवाहन काल में हुआ था अमरावती स्तूप का निर्माण। नेक्स्ट है, अठारह सौ तिहत्तर में भरतहूत स्तूप की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कनिंघम ने की थी भरहुत स्तूप की खोज अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, जयपुर में राम प्रकाश थिएटर की स्थापना किस महाराजा के काल में हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महाराजा राम सिंह द्वितीय के काल में हुई थी राम प्रकाश थिएटर की स्थापना जयपुर में। नेक्स्ट है, बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Alwar Bharatpur का फेमस है बम नृत्य। नेक्स्ट है, अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जिलानी माता को मान्यता प्राप्त है अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में। नेक्स्ट है, भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तलाक को कहते हैं छेड़ा फाड़ना भीलों में। नेक्स्ट है, निम्न में से किस महाराज के दरबार बाईस कवि, बाईस ज्योतिषी, बाईस संगीतज्ञ एवं बाईस विषय विशेषज्ञ के रूप में गंधर्व बाईसी विद्यमान थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, महाराणा प्रताप के शासनकाल में थे दरबार में बाईस कवि, बाईस ज्योतिषी, बाईस संगीतज्ञ और बाईस विषय विशेषज्ञ, इन सभी को गंधर्व बाईसी कहा गया है। नेक्स्ट है, निमाड़ी और रागड़ी किस बोली की विशेषता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मालवी बोली की विशेषता है निमाड़ी और रागड़ी। नेक्स्ट है, अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लालगिरी ने की थी अलखिया संप्रदाय की स्थापना। नेक्स्ट है, 2016 में संयुक्त राज्य अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप ने किस राजनीतिक दल से उम्मीदवार थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Republic Party से उम्मीदवार थे डोनाल्ड ट्रंप। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने नीति आयोग कब अस्तित्व में आया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1 जनवरी 2015 ईस्वी से आया था नीति आयोग अस्तित्व में। नेक्स्ट है, भारत में जीएसटी परिषद का अध्यक्ष है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो भारत का जो वित्त मंत्री होता है वही जीएसटी परिषद का अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में विश्व के महासागरों का निम्न में से सही अनुक्रम कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अंटार्कटिक, हिंद महासागर, आर्कटिक, दक्षिण चीन सागर, ये महासागरों का अवरोही क्रम है। नेक्स्ट है, भारत में सूती वस्त्र उद्योग के मुंबई से अहमदाबाद की ओर स्थानांतरित होने की प्रवृत्ति का मूल कारण क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अहमदाबाद में भूमि मुंबई से अपेक्षा सस्ती दरों पर मिलती है, इस कारण से मुंबई से अहमदाबाद स्थानांतरित हो रहा है सूती वस्त्र उद्योग।